हेलो दोस्तों, आपके अपने चैनल Logical JK में आपका स्वागत है। चलिए शुरू करते हैं आज का क्विज। आपका पहला प्रश्न है, किस देश में दहेज लेने पर फांसी की सजा सुनाई जाती है? ए साउथ कोरिया में, बी इटली में, सी नॉर्थ कोरिया में, डी सऊदी अरब में। आपका सही उत्तर है बी इटली में। आपका अगला प्रश्न है, राजस्थान की आत्मा किस नृत्य को कहा जाता है? ए भांगड़ा को, बी कुचिपुड़ी को, सी घूमर को, डी लूर को। आपका सही उत्तर है सी घूमर को। आपका अगला प्रश्न है, गुर्दे की पथरी किडनी स्टोन किसकी बनी होती है? A magnesium oxalate, B calcium oxalate, C iron oxalate, D caesium oxalate. आपका सही उत्तर है बी कैल्शियम ऑक्सलेट। आपका अगला प्रश्न है, भारत छोड़ो आंदोलन को दूसरे किस नाम से जाना जाता है? ए नवंबर क्रांति, बी अक्टूबर क्रांति, सी अगस्त क्रांति, डी दिसंबर क्रांति। आपका सही उत्तर है सी अगस्त क्रांति। आपका अगला प्रश्न है, ताजमहल को बनाने में कितने मजदूरों ने काम किया था? ए दस हजार, बी पंद्रह हजार, सी बीस हजार, डी पच्चीस हजार। आपका सही उत्तर है सी बीस हजार। आपका अगला प्रश्न है, भारत में सबसे ज्यादा किस व्यक्ति की फोटो छपती है? ए जवाहरलाल नेहरू की, बी महात्मा गांधी की, सी नरेंद्र मोदी की, डी राहुल गांधी की। आपका सही उत्तर है बी महात्मा गांधी की। आपका अगला प्रश्न है, किताबों की सबसे पुरानी दुकान कहाँ पर स्थित है? ए फिजी में, बी भारत में, सी जापान में, डी पुर्तगाल में। आपका सही उत्तर है डी पुर्तगाल में। आपका अगला प्रश्न है, भारत के किस राज्य की राजभाषा संस्कृत है? ए मध्य प्रदेश की, बी उत्तर प्रदेश की, सी उत्तराखंड की, डी झारखंड की। आपका सही उत्तर है सी उत्तराखंड की। आपका अगला प्रश्न है, भारत का कौन सा शहर पानी में डूबा हुआ है? ए Dwarka, B Mohenjodaro, C Kochi, D Thiruvananthapuram.
आपका सही उत्तर है ए द्वारिका नगरी। आपका अगला प्रश्न है, दुनिया में सबसे ज्यादा किस धर्म के लोग रहते हैं? ए हिंदू, बी इस्लाम, सी ईसाई, डी यहूदी। आपका सही उत्तर है सी ईसाई। आपका अगला प्रश्न है, किस देश को रात का सूरज कहा जाता है? A America, B Japan, C Italy, D Norway. आपका सही उत्तर है डी नॉर्वे देश को। आपका अगला प्रश्न है, दुनिया में सबसे तेज दौड़ने वाला जानवर कौन सा है? ए खरगोश, बी तेंदुआ, सी चीता, डी शेर। आपका सही उत्तर है सी चीता। आपका अगला प्रश्न है, पाकिस्तान के किस शहर को मुगलों का बाग या बागों का शहर कहा जाता है? ए लाहौर को, बी कराची को, सी रावलपिंडी को, डी पेशावर को। आपका सही उत्तर है ए लाहौर को। आपका अगला प्रश्न है, गजलों का जनक किसे कहा जाता है? ए जगजीत सिंह को, बी पंकज उदास को, सी अमीर खुसरो को, डी बेगम अख्तर को। आपका सही उत्तर है सी अमीर खुसरो को। आपका अगला प्रश्न है, फुटबॉल को ओलंपिक खेलों में कब शामिल किया गया था? ए 1700 ईस्वी में, बी 1800 ईस्वी में, सी 1900 ईस्वी में, डी 2000 ईस्वी में। आपका सही उत्तर है सी 1900 ईस्वी में। आपका अगला प्रश्न है, ऐसा कौन सा देश है जो 2011 में आज़ाद हुआ है? ए फ्रांस, बी चीन, सी नेपाल, डी सूडान। आपका सही उत्तर है डी सूडान। हमारे चैनल को सपोर्ट करने के लिए लाइक और सब्सक्राइब अवश्य करें। धन्यवाद। आपका दिन शुभ रहे।